और सेल्स से आने वाले पैसे को, जब कि सर मेरे पास पैसे नहीं है, तो मेटास को मैंने बनाया मेटास ओवरसीज। लेकिन जैसे ही आप ट्रेडर लिखेंगे ना, नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले मैं हमारे यूनिक सब्सक्राइबर्स और व्यूअर्स का हृदय की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं कि आप लोगों के प्यार की वजह से हमने 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स का आंकड़ा पार कर लिया है। दूसरा, मैंने आपसे कहा था कि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ। आप में से बहुत सारे लोगों ने मुझे कहा कि सर आप ये बताएं कि मैन्युफैक्चरिंग सेटअप कैसे शुरू करें, और उसी पर लोगों का रिप्लाई भी आया कि सर ये बताओ पैसे के साथ कैसे शुरू करें या बिना पैसे के कैसे शुरू करें। तो आज इन दोनों विषय पर हम बात करने वाले हैं और हम देखेंगे कि कैसे आप आसानी से अपना मैन्युफैक्चरिंग सेटअप या अपनी factory स्टार्ट कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। आज हम बात करने वाले हैं how to start factory या मैन्युफैक्चरिंग सेटअप विद मनी और विदाउट मनी, पैसे या पैसे के बिना आप कैसे मैन्युफैक्चरिंग सेटअप शुरू कर सकते हैं। एक बात ध्यान रखना, अभी मैं विदाउट मनी विद मनी के बारे में बताने वाला हूं, कहीं ऐसा ना हो कि आप सोचो बिना पैसे के कैसे करना है, वीडियो को स्किप कर जाऊं। तो बहुत सारे पॉइंट इसमें कॉमन होने वाले हैं, इसीलिए एक एक पॉइंट को ध्यान से समझना, नोट्स बनाना, और फिर भी कोई प्रॉब्लम हो ना तो आप कमेंट बॉक्स में लिखना, अगले Q&A में हम आपके सवाल को ज़रूर लेंगे। तो बात करते हैं मैन्युफैक्चरिंग सेटअप। सबसे पहले विद मनी अगर आप बनाना चाहते हैं, पैसे के साथ आप बनाना चाहते हैं, आपके पास भरपूर पूंजी है business को शुरू करने के लिए, तो क्या स्टेप्स हमें अपनाने होंगे। तो सबसे पहले क्या करें, अपनी कंपनी या फर्म बनाएं, और वो फर्म या कंपनी आपकी किसी भी प्रारूप में हो सकती है, जैसे सोल प्रोप्राइटरशिप हो गई, पार्टनरशिप हो गई, LLP हो गई, या प्राइवेट लिमिटेड कंपनी हो गई, या लिमिटेड कंपनी हो गई, या आप जिस भी प्रारूप में अपनी कंपनी बनाना चाहते हैं उसको कंपनी को बनाकर तैयार करें। कंपनी का एक बढ़िया सा नाम होना चाहिए। जैसे मान लीजिए मेरी कंपनी है मेटास, तो मेटास को मैंने बनाया मेटास ओवरसीज़, या हम बना सकते रहे मेटास इंडस्ट्रीज़, या हम बना सकते रहे मेटास मैन्युफैक्चरर या मेटास ट्रेडर। लेकिन जैसे ही आप ट्रेडर लिखेंगे ना तो फ़र्क क्या हो जाएगा कि भाई तो ट्रेडिंग करता होगा, चाहे बाद में आप मैन्युफैक्चरिंग भी शुरू कर दें। इसीलिए ध्यान रखें, एक अच्छा सा नाम सिलेक्ट करें और उसके बाद get required licence, registration, certification और परमिशन। आपको ये देखना है कि उस business से रिलेटेड अगर आप मैन्युफैक्चरिंग सेटअप या factory लगाते हैं तो किस तरह के लाइसेंस चाहिए, रजिस्ट्रेशन चाहिए, सर्टिफिकेट चाहिए या परमिशन चाहिए। बहुत सारे business में बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट लाइसेंस होते हैं। जैसे आप मेडिसिन मैन्युफैक्चरिंग करते हैं तो आपको ड्रग लाइसेंस चाहिए, है ना। इसके अलावा आपको ऐसा प्रोडक्ट बनाते हैं जहां पर पॉल्यूशन होने की संभावना है तो आपको पॉल्यूशन से भी कंट्रोल लाइसेंस चाहिए। आप फूड से रिलेटेड प्रोडक्ट बनाते हैं तो FSSAI का आपको सर्टिफिकेट चाहिए, साथ में GST number आप लें, पैन नंबर अपनी फर्म का लें, ये सारी चीज़ें तैयार करें। उसके बाद सिलेक्ट अ इंडस्ट्री, एक इंडस्ट्री का सिलेक्शन करें कि भाई मैं किस इंडस्ट्री में जाना चाहता हूँ, किस तरह के प्रोडक्ट बनाना चाहता हूँ।
वो प्रोडक्ट B2B होंगे या B2C होंगे, मतलब वो प्रोडक्ट किसी दूसरी सब इंडस्ट्री में यूज़ होंगे या वो प्रोडक्ट डायरेक्ट एंड यूज़र के लिए होंगे, ये आप डिसाइड करें। Make a budget. अब आपको मैन्युफैक्चरिंग सेटअप लगाना है ना, तो ऐसा नहीं है कि आपने कम पूंजी से शुरू किया, आपने सारा पैसा इन्वेस्ट कर दिया, बाद में पता लगा यार मेरा तो बजट ही कम पड़ गया, अब मैं factory को चलाऊं कैसे। बहुत सारी फैक्ट्रीज शुरुआत में ही कुछ ही सालों में बंद होने की कगार पर आ जाती हैं, क्योंकि उनके पास factory सेटअप तो होता है पर उसको चलाने के लिए फंड नहीं होते, मतलब लिक्विडिटी नहीं होती। तो ये भी ध्यान रखना है, बजट अपना बनाएं। उसके बाद कॉन्टैक्ट वेंडर, सप्लायर या इंपोर्टर। कौन? मशीनरी के। जो भी आपके factory में मशीन लगनी है, टूल लगने हैं, इक्विपमेंट्स लगने हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर लगना है, उन सभी वेंडर्स को, सप्लायर्स को या इंपोर्टर्स को आप कॉन्टैक्ट करें, क्योंकि बहुत सी मशीन इंपोर्ट होती हैं, बहुत सी मशीन हम कमीशन एजेंट से लेते हैं, बहुत सी मशीनरीज हम वेंडर सप्लायर से लेते हैं। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप उन सबको कॉन्टैक्ट करें। कॉन्टैक्ट कैसे करेंगे? आपको सारे लोग मिल जाएंगे, India Mart, Trade India, Exporter India, Alibaba, यहाँ पर सारे मैन्युफैक्चरर, सारे ट्रेडर, सारे होलसेलर, सप्लायर सब मिलेंगे आपको। तो उनको कॉन्टैक्ट करें। गेट factory स्पेस, चाहे आप रेंटेड लें या अपना लें, आप factory का एक स्पेस लें। आपको पता होना चाहिए कि आपके business में कितना बड़ा एरिया लगने वाला है। वो 100 मीटर भी हो सकता है, 200 भी हो सकता है, 2000 भी हो सकता है। जैसा आपका business है, जैसी इन्वेस्टमेंट आप करना चाह रहे हैं, अपना factory स्पेस लें, चाहे रेंटेड या ओन्ड। ध्यान रखें, अगर आपका सेटअप इस तरह का है ना कि मशीन इंस्टॉल करनी पड़ती है, तो कोशिश करें कि आपकी लीज लंबी हो, 3 साल, 6 साल, 9 साल, 15 साल, जितने लंबे समय की लीज लेंगे ना, तो आप एक ही जगह पर अच्छे से factory को चला पाएंगे। उसके बाद डेवलप इंफ्रास्ट्रक्चर। आपने जो स्पेस लिया है वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करें। जैसे अगर हो सकता है आपको कहीं पर कॉन्क्रीट की दीवारें बनानी पड़े, हो सकता है कहीं पर आपको एक परमानेंट स्ट्रक्चर बनाना पड़े, कहीं पर आपको टेम्प्रेरी स्ट्रक्चर बनाना पड़े या टिन शेड बनाना पड़े। तो जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने की ज़रूरत है वो इंफ्रास्ट्रक्चर वहाँ तैयार करें। बाय एंड इंस्टॉल सेटअप। आपने वेंडर्स को सिलेक्ट कर लिया था, आपने उनको ऑर्डर प्लेस किया और अपना factory सेटअप वहाँ पर लगाया। इसके तुरंत साथ में आपको ज़रूरत होगी अपॉइंटमेंट ऑफ स्टाफ। अब स्टाफ का मतलब ये नहीं कि factory है तो खाली लेबर चाहिए, आपको हर तरह का स्टाफ वहाँ पर चाहिए। आपको पियोन भी चाहिए वहाँ पर, आपको स्टोर कीपर भी चाहिए, आपको सिक्योरिटी गार्ड भी चाहिए, आपको एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ भी चाहिए, आपको प्रोडक्शन स्टाफ भी चाहिए, मैनेजमेंट स्टाफ भी चाहिए। सभी तरह के स्टाफ को अपॉइंट करें। उन सभी को अपॉइंट करने के बाद रॉ मटेरियल ऑर्डर करें, रॉ मटेरियल अपनी factory में मंगवाएं, मंगवाने के बाद प्रोडक्शन शुरू करें और प्रोडक्शन करने के बाद जितने भी लोगों को आप सप्लाई देने का आपने प्लान अप किया है, मीटिंग की है, अपॉइंटमेंट फिक्स की हैं, ऑर्डर फ्रीज किए हैं, उन सभी को लगातार सेल करते रहें। दोस्तों एक नियम मैं आपको और यहाँ पर बताता हूँ, आप 70:30 का रेशो ज़रूर अपनाएं अपने business में। जितना ज़्यादा आप पैसा री इन्वेस्ट करेंगे, री इन्वेस्ट करेंगे उतनी ज़्यादा ग्रोथ होगी। 30% में आप अपने फैमिली के खर्चे या जो आपकी ऑपरेटिंग कॉस्ट है या जो भी चीज़ें आप करते हैं आपको पैसा चाहिए वो निकालें। पर फिर भी मेरा आपको सजेशन ये है कि ऐसा ना हो कि 30% ज़्यादा सेल हो रही तो ज़्यादा निकाल रहे हैं, कम सेल हो रही तो कम निकाल रहे हैं। आप एक लिमिटेड अमाउंट लें, वो हो सकता है कि आपकी एक सैलरी के बराबर हो, तो जितना सैलरी आप एक्सपेक्ट करते हैं आपकी होनी चाहिए उतनी सैलरी के रूप में विड्रॉ करें और अपना पैसा अपनी business में री इन्वेस्ट करते रहें। बहुत जल्दी आपका business, आपका factory सेटअप, आपका मैन्युफैक्चरिंग सेटअप तेज़ी से डेवलप हो जाएगा। जब डेवलपमेंट होने लगे तो और मशीनरी इंस्टॉल करें, और एरिया लें और नंबर ऑफ फैक्ट्रीज बढ़ाएं और तेज़ी से अपने business को ग्लोबल लेकर जाएं। तो ये तो बात रही जब आपके पास खुद का पैसा हो, विद मनी आप कैसे factory सेटअप लगा सकते हैं। अब यहाँ बहुत सारे लोगों ने एक प्रश्न और किया था, वो प्रश्न था कि सर मेरे पास पैसे नहीं है, मैं बिना पैसे के factory सेटअप कैसे लगाऊं। तो इसी बारे में बात करते हैं। कुछ स्टेप्स इसमें से सेम होंगे, इसीलिए इन स्टेप्स को भी ध्यान से आप समझ लीजिएगा। सबसे पहला स्टेप वही same, make a firm of a company. आप फर्म या कंपनी का रजिस्ट्रेशन करें, जो भी लाइसेंसिंग है वो सारे करें, इंडस्ट्री को सिलेक्ट करें। अब आपने इंडस्ट्री तो सिलेक्ट कर ली कि फॉर एग्जांपल मैं प्लास्टिक इंडस्ट्री में जाता हूँ, मैं स्टील इंडस्ट्री में जाता हूँ, या मैं रेडीमेड गारमेंट इंडस्ट्री में जाना चाहता हूँ, ये जिस भी इंडस्ट्री में आप जाना चाहते हैं आपने इंडस्ट्री सिलेक्ट कर ली। अब आपके पास पैसा नहीं है वहाँ पर सेटअप लगाने के लिए, तो आप क्या करेंगे? Buy from manufacturers. Same India Mart, Trade India, Exporter India, Alibaba, इन सब से बहुत सारे मैन्युफैक्चरर्स से कॉन्टैक्ट करें, उनसे जाके मिलें, उनसे प्रोडक्ट के सैम्पलिंग कराएं, सैम्पलिंग कराने के बाद रेट्स लें और रेट्स लेने के बाद प्रोडक्ट इन्फॉर्मेशन इकट्ठा करें और अपने बायर्स को, जो एक्सपेक्टेड बायर हैं उन बायर्स को वो सैम्पलिंग भेजें या उनको रेट लिस्ट भेजें या उनसे रेगुलर मीटिंग करें और मीटिंग करने के बाद ऑर्डर अचीव करें। और जैसे ही आपको ऑर्डर मिले वो ऑर्डर अपने मैन्युफैक्चरर को, जो आपका कॉन्ट्रैक्चुअल मैन्युफैक्चरर है, जो आपका मटेरियल ऑन ऑर्डर बनाने के लिए तैयार है, उनसे माल बनवाएं और अपना मटेरियल आगे सेल करना शुरू कर दें। एक बात ध्यान रखना, reinvest your profit for sales growth. अपने प्रॉफिट को री इन्वेस्ट करें और अपनी सेल्स की ग्रोथ करें। और सेल्स से आने वाले पैसे को, जब इतना पैसा आपका सेल्स से आ जाए कि आप आसानी से मैन्युफैक्चरिंग सेटअप लगा सकते हैं, तो धीरे धीरे पहले तो उस पैसे को इन्वेस्ट करते रहें और जब पैसे का वॉल्यूम अच्छा हो जाए कि हाँ भाई सेटअप लगाने में मुझे इतने पैसे की ज़रूरत है, जैसा आपने पिछली स्लाइड में सीखा था कि भाई कितना आपने बजट बनाया, जब वो बजट आपका रेडी हो जाए आपके business से, तो reinvest your profit on sales growth और उसके बाद में save your profit for future investment and invest your saving to start a factory. अच्छी सी factory बना के तैयार करें और तैयार करने के बाद निरंतर मैन्युफैक्चरिंग करते रहें, सेल्स का वॉल्यूम बढ़ाते रहें, आए हुए प्रॉफिट को री इन्वेस्ट करें और business बढ़ाएं और इन्वेस्ट करें और business बढ़ाएं और अपने business को ग्लोबल लेकर जाएं। इसके अलावा इसके बावजूद भी ना बहुत सारे लोग कमेंट कर देते हैं कि सर जैसा आपने बताया ना सुनने में बड़ा मज़ा आ रहा है, पर इतना आसान है नहीं। तो उससे बेहतर ये रहेगा कि सबसे पहले आप एक ये वीडियो देखें कि पैसा नहीं था फिर भी ऐसे बनाई मैंने मेरी पहली factory मैन्युफैक्चरिंग सेटअप। फ्रेंड्स, मैं जो बात आपको बता रहा हूँ वो कोई थ्योरेटिकल बात नहीं है कि एज अ मोटिवेशनल स्पीकर या business कोच मैंने कहीं से कंटेंट देखा, बताया और वो आपको डिलीवर कर दिया। मैंने मेरी रियल लाइफ में बिना इन्वेस्टमेंट के business शुरू किया। धीरे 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 करके जब मेरा सेल्स वॉल्यूम बहुत बड़ा हो गया तो सबसे पहले सेकेंड हैंड मैन्युफैक्चरिंग सेटअप खुद का शुरू किया। उसके बाद में मैं मशीनरीज को चेंज करता गया क्योंकि अपने प्रॉफिट को री इन्वेस्ट करता गया और करते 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 मेरा एक बहुत अच्छा प्लांट तैयार हुआ। सेल्स वॉल्यूम बढ़ता गया। सेल्स वॉल्यूम को पूरा करने के लिए और मैन्युफैक्चरिंग की ज़रूरत पड़ी और सेटअप की ज़रूरत पड़ी। फिर मैंने अपनी नेक्स्ट factory लगाई। Now we are ready to install one more factory with a huge space. 2000 square metre का एक लैंड अभी हमने लिया है, वहाँ पर हम factory सेटअप डेवलप कर रहे हैं। एक साल का समय लगेगा उसको डेवलप करने पे, क्योंकि पहले पैसा नहीं था, तरीका था, उस तरीके से पैसा कमाया। अब उस पैसे को री इन्वेस्ट कर रहे हैं on the capital intensive method. और मैं जो भी बात आपसे कहता हूं ना, वो कहीं ना कहीं रियल business एक्सपीरियंस के आधार पर कहता हूं, क्योंकि मैं अपने business के टाइम में से बहुत सारा एक्स्ट्रा टाइम आप लोगों के लिए निकालता हूं ताकि आप भी चीज़ों को सीख सकें और समझ सकें। क्योंकि दोस्तों, मेरे जीवन का उद्देश्य कि भारत के हर घर से एक सफल बिजनेसमैन तैयार हो सके, और ये तभी संभव है जब एक बिजनेसमैन, एक इंडस्ट्रियलिस्ट, एक मैन्युफैक्चरर, एक factory ओनर, एक कंपनी ओनर आपको बताए कि आपको क्या करना है। इसी एक्सपीरियंस को शेयर करता हूं मैं आपको मेरी वीडियोस के थ्रू। आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और जो बातें आप सुन रहे हैं, समझ रहे हैं, इस पर अमल ज़रूर करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।